हलो नमस्कार अदाव सलाम सस्वी एकाल केम छो कसे काई के रोहाल है के नाच्छी यहां सब कैसन वानी हावर यू कैसे हैं आप लोग मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं मालब भी योग के बारे में योगी सुक्र से जिसका निर्मान होता है आज इसी के बारे में बात करेंगे जिस किसी भी व्यक्ति के कुंडली में ये मालब भी नामक योग होता है वो व्यक्ति निश्चित रूप से अपने जीवनकाल में राजा के समान जिंदगी बैतीत करता है धनी होता है एक बहुत बड़ा बिजनस एंपायर खड़ा करता है अथबा एक गौर्मेंट में बहुत बड़ा कोई अफिसर का पद लेता है उसका सरीर इतना सुन्दर होता है कामदेव के समान कि जिसको देख करके कोई च्छन भर में मोहित हो सकता है इतना सुन्दर सरीर होता है उसका इतना जादा तेजस्वी होता है उसके हाव भाव कु का उसके कुंडली में निर्मान होता है जब भी उसका समय आता है तो वो ब्यक्ति एक मिट्टी में पड़ा हुआ एक बच्चा जो है चंद्रगुप्त के समान उठकर के राजा बन जाता है महराज चंद्रगुप्त के कुंडली में भी मालब भी योग था तो इसलिए मित्रो मालब भी योग अगर आपके कुंडली में है तब आपको घवराने की आवशकता नहीं है तब आपके जीवन में निश्चित रूप से वो फल जो है तो फलित होगा निश्चित रूप से आप एक बड़ी गौर्रमेंट और अफिसर बन सकते है अथवा आपका खुद का एक ब कुंडली में एक चार शात और दस घर में सुक्र होना चाहिए आपके कुंडली में दूसरा कंडिशन कि वो अपने मूल त्रिकोन रासी में होना चाहिए अथवा अपने उच्च के रासी में होना चाहिए तीसरा कंडिशन कि सुक्र 12 डिग्री से 18 डिग्री पर में अगर र तो वो आपको 50% result देगा और अगर 0 degree से 6 degree पर में है तो वो आपको 25% result देगा और 18 degree से 24 degree पर में है तो result नहीं के बरावर देगा और 24 degree से 30 degree पर में है तो भी result कुछ नहीं देगा जीरो, तो ये मालब भी योग का कंडिशन है, उसमें एक और कंडिशन है कि सुक्र के साथ आपके कुंडली में किंदर में सुर्ज अत्वा、 चंद्रवा नहीं होना चाहिए नहीं तो आप एक राजा नहीं आप बहुत बड़े ऑफिसर नहीं अब आपके सामने स्क्रीन पर में आपको दिखाई दे रहा होगा उपर में लिखा हुआ है सबसे उपर में मालब भी होग उसके नीचे में लिखा हुआ है जर्म कुंडले या हस्तरेखा दिखाने के लिए संपर्क करें संपर्क सुत्र 7062757996 उसके नीचे में आपको एक कुंडली बना हुआ दिखाई दे रहा होगा इसको मित्रों कुंडली कहते हैं और इसमें जो पहला कंडिशन है वो कि सुक्र आपके कुंडली के केंद्रभाव में होना चाहिए केंद्रभाव का मतलब है कि ये घर ये घर ये घर और ये घर ये जो कुंडली है मित्रों वो तुला लगन की कुंडली है आपकी किसी भी लगन की कुंडली हो कोई फर्क नहीं फरता है लेकिन सुक्र जो है इस चार में से किसी घर में होना चाहिए पहला कंडिशन दूसरा कंडिशन यह है कि सुक्र या तो तुला रासी में होना चाहिए जहां प अपने मूल त्रिकोन रासी में सुक्र होना चाहिए अथवा अपने उच्च के रासी में सुक्र होना चाहिए उच्च का रासी सुक्र का मीन होता है तो अपने उच्च के रासी में सुक्र हो अथवा अपनी मूल त्रिकोन रासी यानि की तुला रासी में सुक्र हो अगर ये दूसरा कंडिशन भी आपका कुंडली फॉलो कर लेता है तो तीसरा कंडिशन ये है कि सुक्र का डिग्री 12 डिग्री से 18 डिग्री के बीच में होना चाहिए तब ही जाकर के आपको जो है उसका पूर्ण फल की प्रावति होगी तीसरा कंडिशन भी अगर आपका फलो कर लेता है तो चौथा कंडिशन ये है कि सुक्र के साथ सुर्ज अथवा चंद्रमा नहीं होना चाहिए इस चारों में से किसी घर में नहीं तो वो आपको 100% फल नहीं देगा आपको एक सामान निसा धनिक बना करके छोड़ देगा और इसे आपके सामने ये कंडिशन जो लिखा हुआ है मैं आपको यहाँ पर में प्रस्तूत कर देता हूँ ताकि आप इसे खुद से भी पढ़ सकें उमिद करता हूँ कि आपने पढ़ लिया होगा अब आपको मैं प्रमान देता हूँ कि जिसके कुंडली में मालब भी यो है वो व्यक्ति अपने जीवन में क्या-क्या प्राप्त कर सकता है ये देखिए ये मालब भी योग आपको दिखा हुआ लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा मालब भी योग फल दिया गया है प्रमान है जातक पारिजात का पेज नम्मर 331 असलोक नम्मर 64 प्रमान के साथ म संधि नैनह सौंदर साली गुनी ते जश्वी सुतदार बाहन धनी सास्त्रार्थ वित पंडितह उत्साह प्रभु सक्ति उत्साह प्रभु सक्ति मंत्रा चतुरस्य त्यागी पर इस्त्री रतह सत्याइब्द मुपाइत सप्त शहितं मालब्योगोद भवा प्रमान है ये इसका अर्थ क्या हुआ वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ देखिए क्या लिखा गया है मालब्य योग में उत्वर्ण व्यक्ति इस्त्री के समान चेश्टा वाला यानि कि इस्त्री के समान हावावाला इस्त्री के समान ही सुन्दर सरीर और नित्रो वाला सुन्दर एवम गुनवान होता है वह तेजश्वी इस्त्री पुत्र और बाहनादी से युक्त धनिक, शास्त्रों के मर्म को समझने वाला बिद्वान और देखिए क्या लिखा गया, पंडित होता है वह उत्षाही, शक्ती संपन्द, मंत्रना में कुशल, पर इस्त्री में निरत और उदार होता है, जिसकी आयू 77 वर्ष की होती है 77 वर्ष में इन सभी सुखों को आप भोग करके मित्रों पर लोग को सिधारेगी हमने इसमें एक विशेष कंडिशन लगाया है, मालब भी योग को फलित होने में, वो है कि आपके कुंडली में वो चंद्रमा अथवा सुर्ज के साथ नहीं होना चाहिए आपको अथवा आप में से जो भी जोतिस के विद्वान होंगे, वो इस बात को खंडित कर देंगे कि ऐसा नहीं है, ये सिध्धान नहीं है ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं आपको उसका प्रमान देता हूँ ताकि आपके मन में भी ये संसेना रहे और आप भी आगे से इस प्रमान को माने, इस बात को माने प्रमान है मान सागली का, दिया गया है केंद्रोच्चगा यद्दपिभू सुताद्या, मारतंड सीताम सुयुता भवंती, कुरबंती नौर्वी, पतिमात्म पाके, यच्छंतिते केवल सत्फलानी मान सागली का प्रमान है, दिया गया है, कि मान सागली के अरुषार, यदि पंच महापुरुस योग कारक भौमा दिगरा, सुर्य अथबा, चंद्रमा के साथ केंदर में स्वयुक्त हो, तो उक्त योगों के कथित भल वाधित हो जाते हैं, जातक राजा नहों कर एक सामान धानिक बन कर रहा जाता है, प्रमान है, तो मित्रों, अब आप समझ चुके होंगे, मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूँगा, और इतने पर मैं ही अपने बानी को बिराम देता हूँ, और उमीद करता हूँ कि आप समझ चुके होंगे, सब कुछ आपको समझ में आ गया चैनल को सब्सक्राइब करके इसके वेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं, और ज्यादा से ज्यादा कम से कम दस ग्रूप में तो वाट्सेप में सेर करो यार, कम से कम दस लोगों को तो भेजो, आप लोग सिर्फ देख करके छोड़ देते हो, ये उचित नहीं है, अपने आगे आगे इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके वेल आइकन के बटन को दबाएं, एक पर फिर से आप सभी का बहुत बहुत धनिवाद, थेंक्यू, थेंक्यू सो मच, जैहिंद, बंदे बाद,